छत्रपती शिवाजी महाराज का जन्म शाहजी भोसले के शाही परिवार में हुआ था। वह एक जन्मजात नेता थे और उन्होंने मराठा साम्राज्य की स्थापना की जिसने शक्तिशाली मुगलों को भी भयभीत कर दिया। The 16th of February 1627 को शिवनेरी में जन्मे शिवाजी शाहजी के गौरवशाली पुत्र थे। हिंदी में शिवाजी महाराज का यह निबंध आपको प्रजा के राजा की महिमा और पराक्रम के बारे में बताएगा। शिवाजी की माता जीजाबाई भी व्यक्तित्व में बहुत मज़बूत थी। वह गुणी थी और उसने अपने बेटे को निडर बनाने के लिए उचित शिक्षा दी। वह रामायण और महाभारत की वीरता और महिमा को सुनते हुए बड़े हुए हैं। उन्होंने इन दो महाकाव्यों की शिक्षाओं का भी पालन किया, लेकिन एक आदर्श हिंदू के चरित्र की मज़बूत लचीला विशेषताओं को भी आत्मसात किया। उन्होंने कभी किसी ताकत के आगे झुकना नहीं सीखा। उन्हें दादा कोंडदेव ने समकालीन युग में प्रासंगिक विभिन्न युद्ध कौशल सीखने के लिए प्रोत्साहित किया था। उनके गुरु चाहते थे कि वे इस तरह के कौशल का उपयोग करके किसी भी विविध स्थिति से बचे रहें। अपने अस्तित्व और युद्ध कौशल के अलावा, वह एक राष्ट्रवादी और अपने शब्दों के आदमी बन गए। एक पूर्ण योद्धा होने के नाते उन्होंने संत रामदेव की शिक्षाओं का पालन किया और धर्म के महत्व को समझा। इस शिक्षा में सभी धर्मों, राजनीति और संस्कृति का महत्व शामिल था। इतिहासकारों के अंग्रेज़ी में शिवाजी महाराज के निबंध के साक्ष्य से आप देखेंगे कि उनके कौशल और जीवन के सबक ने उन्हें भारत के महानतम नेताओं में से एक बनने में मदद की। वह जल्दी से विभिन्न जीवन और युद्ध कौशल में निपुण हो गया और दुनिया की वास्तविकता में प्रवेश कर गया। उसने अपने राज्य के आसपास के दुश्मनों पर हमला करना शुरू कर दिया और एक के बाद एक बड़ा और मज़बूत साम्राज्य बनाने के लिए उन पर कब्जा कर लिया। तोरण और पुरंदर के किलों में जैसे ही उनका झंडा फहराया गया, उनकी वीरता और शक्ति की गाथाएँ दिल्ली और आगरा तक पहुँच गईं। शासक, चाहे वे अत्याचारी हों या विषय प्रेमी, उसके नाम से डरने लगे। बीजापुर का राजा आदिल शाह अपनी बढ़ती हुई शक्ति से भयभीत था। फिर उसने शिवाजी महाराज के पिता शाहजी को पकड़ लिया और उसे कैद कर लिया। अपने पिता के कारावास के बारे में जानकर वह क्रोधित हुए, लेकिन उसने अपना दिमाग नहीं खोया। उसने अच्छी योजना बनाई और अपने पिता को मुक्त कर दिया। इससे आदिल शाह और भी भड़क गए। उसने अपने सेनापति अफजल खान को एक हत्या की योजना बनाने और शिवाजी को मिटाने का आदेश दिया। अफजल ने अपना विश्वास हासिल करने और उसे मारने के लिए एक दोस्त के रूप में काम किया। शिवाजी एक कदम आगे थे। उसने अफजल खां को अपने लबादे में एक घातक खंजर छिपाकर मार डाला। उनके प्रभुत्व और वीरता के तहत मराठा साम्राज्य हर दिन मज़बूत होता गया। उन्हें एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाना जाता था क्योंकि उन्होंने आम लोगों को अत्याचारियों से मुक्त किया था। उन्हें कई लोग मुस्लिम विरोधी मानते थे, लेकिन वास्तव में यह सच नहीं है।
उनके दो सेनापति सिद्दी और दौलत खान थे। इतिहासकारों का सुझाव है कि उनकी सेना में विभिन्न जातियों और धर्मों के सैनिक शामिल थे। उन्होंने जाति, धर्म या रंग के आधार पर लोगों के बीच अंतर करना कभी नहीं सीखा। उन्होंने अपनी ऊर्जा को मिटाने पर केंद्रित किया समकालीन युग के अत्याचारी। उनमें से अधिकांश मुस्लिम शासक थे। उन्होंने कभी किसी राज्य को उखाड़ने के लिए किसी धार्मिक युद्ध या मकसद को नहीं उकसाया। उसने जो कुछ किया वह सब्बाटिकल औरंगज़ेब और अन्य शासकों के तहत आम लोगों के दर्द को समझना था। उन्होंने कई लोगों को मुक्त किया और इस प्रकार उनके प्रशंसकों द्वारा छत्रपति शिवाजी नाम दिया गया। उन्होंने 27 वर्षों तक मराठा साम्राज्य पर शासन किया और अनुसरण करने के लिए एक उदाहरण बनाया। फिर वह बीमार पड़ गए और तीन सप्ताह तक अज्ञात बुखार से पीड़ित रहे। इसके बाद उन्होंने अपनी बीमारी के कारण और the third of April 1680 को रायगढ़ किले में उनकी मृत्यु हो गई।